हमें वन टेप ब्यूटी चाहिए तो यह क्लिक करेंगे इसको, ऑटोमेटिक हमारी इसमें फेस में क्लियरिटी आ जाएगी। अगर आपको कम लगे तो आप इनके पॉइंट भी बढ़ा सकते हैं इस तरह से। Friends, आज हम अपने फ़ोटो की फिनिशिंग फ़ोन में कैसे करते हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड किए और बिना किसी सॉफ्टवेयर के। तो हमें करना क्या है, मोबाइल स्क्रीन पे मैं आपको Step by step बताऊंगा, आप अच्छे से देखना वीडियो को। सबसे पहले तो हमें अपने फ़ोन में आ जाना है और फ़ोन में आने के बाद आपको अपने फ़ोटोज़ में आ जाना है। मेरे पास जैसे फाइल मैनेजर है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, इसमें मेरी फ़ोटो है, आपकी हो सकता है फ़ोटो के नाम से फोल्डर हो। यहाँ पे आने के बाद आपको अपने फ़ोटो पे आना है और फिर आपको अपने कैमरे में आना है, जो कैमरे से क्लिक की है आपने फ़ोटो। Friends, इसके बाद आपके सामने इस तरह से आपकी फ़ोटो ओपन हो जाएगी और कोई भी एक अपनी फ़ोटो को ओपन करेंगे, यानी कि क्लिक करेंगे इस तरह से। जैसे अब मेरे पास ये फ़ोटो है, आप इसको देख सकते हैं, कैमरे का रिजल्ट इसका ये है और हम इसको बिना किसी एप्लीकेशन के यहीं पे इसकी फ़ोटो की फिनिशिंग वगैरह करेंगे बहुत ही परफेक्ट तरीके से। हमें करना क्या है, एक बार फ़ोन पे टच करना है इस तरह से, तो नीचे हमारे ये ऑप्शन आ जाएंगे send, favourite, edit, delete, more. तो हमें इसकी एडिटिंग करनी है, इसके लिए यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे। अब Friends, सबसे पहले हमारे सामने ये ऑप्शन आएंगे इस तरह से, ये सभी ऑप्शन एडिटिंग के हैं। तो हमें करना क्या है, ऑटो इनहेंस पे करना है, ये फ़ोटो को अपने आप इनहेंस कर लेगा। और आपको अगर ज़्यादा बढ़ाना है तो यहाँ से इस तरह से आगे बढ़ा सकते हैं, इस तरह से। मैं इसको इतना ही रखता हूँ और फिर यहाँ पे जो ये सही का मार्क है इस पे हमें क्लिक करना है। इसके बाद Friends, फ़ोटो को क्रॉप भी कर सकते हैं हम, ये सेकंड वाला ऑप्शन क्रॉप का है और कोने को पकड़ के इस तरह से हम फ़ोटो को क्रॉप कर सकते हैं, जितना जैसा चाहे आप वैसा क्रॉप कर सकते हैं। और फिर यहाँ फिर से हमें राइट के निशान पे क्लिक करना है। इसके बाद Friends, हमारे सामने फ़िल्टर के ऑप्शन आएंगे। यहाँ पे हमारे सामने बहुत सारे फ़िल्टर ओपन हो जाएंगे, आप देख सकते हैं। किसी भी फ़िल्टर पे आप क्लिक करेंगे तो उसी हिसाब से फ़ोटो चेंज हो जाएगी। अब जैसे ये ब्लैक एंड वाइट हो चुकी है, आप जो भी फ़िल्टर रखना चाहे वो फ़िल्टर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक यहाँ पे रख के और सही पे ओके करेंगे। मैं इसको नॉर्मल पे ही करता हूँ और ओके कर देते हैं। इसके बाद Friends, अभी हमें ये डन नहीं करना है। इसके बाद ये हमारे सामने स्टिकर के ऑप्शन है, इसमें यहाँ स्टिकर पे क्लिक करेंगे और हमारे सामने ढेर सारे स्टिकर इसमें आ जाएंगे। आप जो भी स्टिकर लगाना चाहे इमेज पे, जैसे आजकल स्टिकर वगैरह लगाते हैं, जैसे ये मैं चश्मे को सिलेक्ट करता हूँ एक बार, तो इस तरह से हमारी आइज़ पे चश्मा भी लग जाएगा। और अगर चेंज करना चाहे तो फिर से दूसरे उस पर इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से कोई भी स्टिकर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख के और फिर यहाँ सही के निशान पे ओके कर सकते हैं। लेकिन मैं इसको रखना नहीं चाहता तो मैं इसको कैंसिल करूँगा यहाँ क्रॉस के निशान पे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है डूडल का, इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हमें ब्रश साइज़ मिलता है। कोई भी ब्रश साइज़ यहाँ से इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं, इस तरह से। और कलर भी यहाँ पे कोई भी ले सकते हैं, साइज़ भी इसका बढ़ा सकते हैं और जो भी हमें डिज़ाइन देना हो वो इस तरह से यहाँ पे डिज़ाइन दे सकते हैं। अपनी फ़ोटो में कोई भी एडिटेबल कर सकते हैं, लेकिन मुझे फ़ोटो में इसकी आवश्यकता नहीं है तो मैं यहाँ से इसको कट करूँगा। और Friends, अब हमें ब्यूटी पे जाना है। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा ब्यूटी का है, इस पर क्लिक करेंगे। हमारे सामने इस प्रकार से ये और ढेर सारे ऑप्शन इस तरह से ओपन हो जाएंगे ब्यूटी के अंदर। हमें वन टेप ब्यूटी चाहिए तो यह क्लिक करेंगे इसको, ऑटोमेटिक हमारी इसमें फेस में क्लियरिटी आ जाएगी। अगर आपको कम लगे तो आप इनके पॉइंट भी बढ़ा सकते हैं, इस तरह से जितने चाहे पॉइंट बढ़ा सकते हैं। मैं इसको ऑटो पे ही रखता हूँ और फिर यहाँ पे सही पे ओके करेंगे। अब Friends नेक्स्ट है वाइटनेस का, इस पर सिलेक्ट करेंगे और जितनी वाइटनेस चाहिए उतनी आप इस तरह से बढ़ा सकते हैं। और फिर हम इसको यहाँ सही के निशान पे ओके करेंगे। मैं इसको कम रखता हूँ, आपको अभी और भी ऑप्शन दिखाने मुझे। इसके बाद है Friends स्मूथिंग का, यहाँ इसको सिलेक्ट करेंगे और जितना फ़ोटो को स्मूथ बनाना चाहे उतना आप आगे बढ़ा के और कम करना चाहे तो पीछे करके इस तरह से कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे सही के निशान पे ओके करेंगे। नेक्स्ट है Friends रिमूव ब्लेमिशेस, इनको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। अगर मान लो आपके चेहरे पे पिंपल्स वगैरह है तो आप यहाँ से उनको कम कर सकते हैं। इसको आगे बढ़ाएंगे इस तरह से। मेरी इमेज ये क्लियर है तो इसलिए आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन पिंपल्स वाली इमेज इससे बहुत ही क्लियर हो जाएगी। और इसको आगे पीछे सेट करके फिर यहाँ सही के निशान पे ओके करेंगे। नेक्स्ट है Friends स्लिम फेस। जैसे ही हम स्लिम फेस पे क्लिक करेंगे, फ़ोटो को जूम कर देता हूँ एक बार, देखिए आप अपने फेस को पतला भी कर सकते हैं इस तरह से और इस तरह से बड़ा भी कर सकते हैं।
इस तरह से फ़ोटो को स्लिम भी बना सकते हैं और फिर स्लिम करके यहाँ फेस यहाँ राइट के निशान पे क्लिक करेंगे। मैं इसको कैंसिल करता हूँ। इसके बाद Friends enhance इनलार्ज आइज़ इसको सेलेक्ट करेंगे। अगर आँखों का साइज़ आपको बढ़ाना है तो इसको आगे करेंगे इस तरह से। आप फ़ोटो में देख सकते हैं आँखों का साइज़ इस तरह से घट बढ़ रहा है। आप इसको इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं और फिर ओके करेंगे यहाँ पे सही के निशान पे। मैं इसको कैंसिल करता हूँ फ़िलहाल। Friends अगला है ब्राइटन आइज़, इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं आइज़ का अगर ब्राइट करना है तो इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं और फिर सही के निशान पे ओके करेंगे। मैं इसको कैंसिल करता हूँ। इसके बाद है Friends रिमूव डार्क सर्कल। अगर आपके चेहरे में कोई डार्क एरिया है तो ये इसको रिमूव करेगा। इसको आगे बढ़ाएंगे, जो भी डार्क एरिया होगा वो इसको रिमूव कर देगा। मेरी फ़ोटो फ़िलहाल क्लीन है और इसको इस तरह से डार्क सर्कल को हटाने के बाद आपको ओके के निशान पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट है Friends वाइटन टीथ। जैसे मेरे इसमें टीथ दिखाई नहीं दे रहे यानी कि दांत, अगर दांतों को आपको और भी वाइट करना है तो आप इसको आगे बढ़ा के दांतों की चमक ला सकते हैं इससे बहुत ही आसान तरीके से। लेकिन इस इमेज में दांत दिखाई नहीं दे रहे इसलिए ये ऑप्शन काम नहीं करेगा, इसलिए ये ऑप्शन काम नहीं करेगा। तो आप दांतों की ब्राइटनेस यहाँ से बढ़ा सकते हैं, वाइटनेस, और फिर ओके के निशान पे क्लिक करेंगे। Friends तो हमारे ब्यूटी में ये ऑप्शन है और फिर हमें यहाँ पे सही के निशान पे क्लिक करना है। अब हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है टेक्स्ट का, इस पर क्लिक करेंगे। आप जो भी नाम लिखना चाहे वो यहाँ से लिख सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से इस तरह से, और ब्रश का साइज़ भी यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे कुछ भी लिखना चाहे, जैसे मैंने अपना नाम लिख लिया है तो इस तरह से ये नाम लिखा जाएगा। इसमें कलर आप चेंज करना चाहे तो यहाँ से कोई भी कलर इस तरह से चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह से कोई भी नाम इसमें एडिट कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे सही के निशान पे ओके करेंगे, कोई भी नाम लिख के। मैं इसको कैंसिल करता हूँ, मुझे नाम नहीं चाहिए। इसके बाद है Friends एडजस्ट का, इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप ब्राइटनेस फ़ोटो में जितनी चाहे उतनी बढ़ा सकते हैं। कंट्रास्ट इसका यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं फ़ोटो का। और सैचुरेशन अगर फ़ोटो ज़्यादा डल है इस तरह से तो उसके कलर इस तरह से बढ़ा सकते हैं आप। और कलर टेम्परेचर यहाँ से इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ़ोटो को देख के कलर टेम्परेचर कम ज़्यादा इस तरह से कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है।
इसके बाद Friends हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है मोसिक, इसको सेलेक्ट करेंगे। आपको कोई एरिया ब्लर करना है तो उसको मतलब ब्लर करेंगे। जैसे मुझे ये फ़ोटो ब्लर करनी है पीछे की, तो यहाँ से इस तरह से ब्लर कर सकते हैं। अब जैसे ये ब्रश लेता हूँ मैं और ये नाम ब्लर करना मुझे, तो आप देखिए इस तरह से आप ब्लर कर सकते हैं। साइज़ को बढ़ाना चाहे तो साइज़ को ही बढ़ा सकते हैं और फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। लेकिन मुझे ये ब्लर नहीं करनी है तो मैं इसको कैंसिल करता हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन है Friends ब्लर का। आपको जितना एरिया अपना सेलेक्ट रखना है, जैसे आपको ये एरिया चाहिए, ये सिर्फ इतने एरिया को क्लियर रखेगा, बाकी के एरिया को ब्लर कर देगा। यहाँ से स्ट्रेट लाइन भी बढ़ा सकते हैं आप इस तरह से, और यहाँ से सर्कल में भी ले सकते हैं। और ज़्यादा ब्लर करना चाहे इस तरह से तो ये ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब देखिए आप, ये पूरी एरिया ब्लर हो चुका है, सिर्फ चेहरा चेहरा इसमें क्लियर दिखाई दे रहा है। ये करके आप यहाँ सही के निशान पे ओके करेंगे, लेकिन मुझे इसको ब्लर नहीं चाहिए तो मैं इसको कैंसिल करता हूँ। इसके बाद है Friends इरेजर। इरेजर में भी आप ब्रश का साइज़ कोई भी ले सकते हैं और आपको कुछ इरेज करना है, जैसे मैं इस एरिया को इरेज करता हूँ। तो Friends इस तरह से आप टच करके और एरिया को इरेज कर सकते हैं। जैसे मैंने ये नाम को इरेज कर दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरह से अपनी फ़ोटो में कोई भी चीज़ को मिटा सकते हैं और फिर यहाँ सही पे क्लिक करेंगे, लेकिन मैं इसको कैंसिल करता हूँ। Friends ये सब थे इसमें फ़िल्टर वगैरह, ब्रशेज वगैरह, जो भी इसमें ऑप्शन होते हैं ये सभी मैंने एक एक करके Step by step आपको बता दिया है। और इसके बाद हमें करना क्या है, यहाँ डन के निशान पे क्लिक कर देना। हमारी फ़ोटो इस तरह से आपको दिखाई देगी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। आप इसकी पहले वाली फ़ोटो देख सकते हैं। मैं इसकी पहले वाली फ़ोटो दिखाता हूँ आपको। ये है इसकी पहले वाली फ़ोटो और ये है अभी की ओरिजिनल फ़ोटो। तो Friends ये ना तो किसी सॉफ्टवेयर में एडिट की है और ना ही कोई मोबाइल एप्लीकेशन में, कोई फ़ोटो एप्लीकेशन में एडिट की है। ये सिर्फ हमने अपने फ़ोन में जो हमारे ऑटोमेटिक ऑप्शन होते हैं उनसे हमने इस फ़ोटो को एडिट किया है। आप भी इसी तरह अपने फ़ोन में बहुत ही आसानी से अपनी फ़ोटो को एडिटेबल करके बहुत ही सुंदर लुक दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ Friends वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.